robin minz, नाम तो सुना ही होगा, अब काम भी सुन लीजिए। इनका काम है गेंदबाजों की गेंदों की सिलाई खोल देना। जी हाँ, robin minz ऐसी ही बल्लेबाजी करते हैं और चौके और छक्के धड़ाधड़ लगाते हैं और यही काम उन्होंने किया है कर्नल cknaydutrophy में। कल 171 रनों पर नाबाद थे तो आज उन्होंने दोहरा शतक जड़ दिया है। अपनी पारी में कितने चौके छक्के लगाए आज आपको बताऊंगा, लेकिन पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं news22scope और मैं हूं राकेश रंजन। Jharkhand की अंडर 23 की टीम जो है वो कर्नल cknaydutrophy खेल रही है उड़ीसा के खिलाफ। उड़ीसा ही मेजबान है, तो उड़ीसा के घर में घुसकर Jharkhand के robin minz ने तहलका मचा दिया है। दरअसल इस मैच में उड़ीसा ने पहली पारी में 168 रन बनाए थे। जवाब में Jharkhand की टीम ने 487 रन 3 विकेट के नुकसान पर बनाकर पारी घोषित कर दी और 319 रनों की लीड ले ली। लेकिन जो Jharkhand ने 487 रन बनाए उसमें robin minz ने शानदार दोहरा शतक लगाया, double century मारी। अपनी पारी के दौरान उन्होंने चौके छक्के जमकर बरसाए। अगर कहूं तो उन्होंने जो पारी खेली है उनकी पारी 201 रनों की रही और अपनी इस पारी में उन्होंने 23 चौके लगाए और 9 छक्के जमाए हैं। तो आप इसी से अनुमान लगा सकते हैं कि उन्होंने कितनी अटैकिंग बल्लेबाजी की है। दरअसल रॉबिन एक नेचुरल क्रिकेटर हैं और नेचुरल स्ट्रोक प्लेयर हैं। 4 नंबर पर वो Jharkhand के लिए बल्लेबाजी करने के लिए उतरे थे और इस मुकाबले में जो है उन्होंने 201 रन बना लिए और वो भी सिर्फ 199 गेंदों पर। मतलब उनका स्ट्राइक रेट जो है वो 100 से ज्यादा रहा। इनफैक्ट 101.01 का उनका स्ट्राइक रेट रहा। डेज मैच में अमूमन ये स्ट्राइक रेट किसी का होता नहीं है। कर्नल cknaydutrophy जो है वो 4 डेज खेला जाता है, दो-दो पारियां होती हैं दोनों टीमों के लिए, तो इसमें जो है बैटर्स टेस्ट के अंदाज में खेलते हैं, लेकिन रॉबिन का अपना अंदाज बिल्कुल जुदा है। वो स्ट्रोक प्लेयर हैं और नेचुरल स्ट्रोक प्लेयर हैं और उसी तरह की पारी जो है उन्होंने खेली है। अब इस मैच में Jharkhand की स्थिति भी मजबूत हो गई है। Jharkhand को जो है 319 रनों की लीड जो है वो मिल चुकी है और अब उड़ीसा को मैच बचाने के लिए प्रयास करना होगा।
अब इस पारी के बाद robin minz निश्चित तौर पर चाहेंगे और मुझे लगता है कि इसकी संभावना है कि रॉबिन को Jharkhand की रणजी टीम में भी जगह शायद मिल जाए, क्योंकि इस तरह की पारी उन्होंने खेली है। एक बैटर के तौर पर, एक विकेट कीपर के तौर पर भी उन्होंने उड़ीसा की पहली पारी में तीन कैच विकेट के पीछे लपके थे और वो तीनों जो है उड़ीसा के टॉप थ्री बैटर थे, एक, दो और नंबर तीन पर खेलने वाले बैटर, उनका कैच जो है वो robin minz ने विकेट के पीछे लपका था। तो अब लगता है कि क्या रॉबिन Jharkhand की रणजी टीम के लिए बिल्कुल तैयार हैं? देखिए, अब गुजरात टाइटंस ने तो बोली लगाकर तीन करोड़ साठ लाख रुपए में उन्हें अपनी टीम के साथ जोड़ लिया है। वहां तो वो आईपीएल में धमाल मचाएंगे ही, लेकिन Jharkhand की रणजी टीम में भी क्या अब robin minz को जोड़ लिया जाएगा? क्या वो Jharkhand के जो चयनकर्ता हैं उन्हें प्रभावित कर पाने में सफल होंगे और जल्द ही Jharkhand की रणजी टीम में शामिल किए जाएंगे? ये देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल आपके लिए सूचना यह है कि tribal cricketer robin minz ने अंडर 23 कर्नल cknaydutrophy में मेजबान उड़ीसा के खिलाफ शानदार double century लगाई है। उन्होंने 201 रन बनाए हैं एक सौ निन्यानवे गेंदों पर। हम उम्मीद करते हैं कि उनका जो भविष्य है वो उज्जवल होगा। उन्हें भविष्य के लिए हम शुभकामनाएं देते हैं। अभी के लिए इतना ही, इजाजत दें, नमस्कार।